हलो दोस्तों मेरे नाम है आशिस सोनी और आज हमें स्टार्ट करने जा रहे हैं Error and Measurement का Lecture No.2 तो दोस्तों आज इस lecture में हमें जो पढ़ना है वो है Absolute Error, Mean Error, Relative Error, Percentage Error और Representation of Error आज हमें थोड़े से बिलकुल बेसिक से इन टर्म्स को क्लियर कर लेना है ठीक है, इसके बाद जो लेक्चर में होगा हमारे पास वो होगा Propagation of Error जिसमें से धेर सारे कोशन पूछे गए हैं IAT में यह बिलकुल बेसिक है, यहां से कोशन कम आते हैं मगर आजरूर सकते हैं तो हमें यह सब टर्म्स क्लियर होना जरूरी है ठीक है, इसमें भी कोशन पूछा गया है, यही में इसलिए आप इसे छोड़ तो नहीं सकते हैं ठीक है, तो आपको यह भी अच्छे जगन नहीं है तो हम आगे बढ़ते हैं, चलिए तो स्टार्ट करते हैं अपन देखिए मान लीजिए कि हमने एक एकस्पेरिमेंट को परफॉर्म किया और उस एकस्पेरिमेंट में हम उस एकस्पेरिमेंट को हमने एंड टाइम्स हमने परफॉर्म किया, ठीक है अब जब हमने एंड टाइम्स परफॉर्म किया है हईड से बात है उसमें reading भी एड़ींग सोगी है न उसमें तो मान लो कि बहिया हमारे पकत पहली रिडिंग काया कि इतनी एन आई थी कि Originally को भी किम था उसरी बार क्या ईल्ट करने पर ऊप्रूलिकार फिरकरने पर आ कि एक है नुसमें देते हैं कि इइफ A1, A2, A3 A1, A2, A3 A1 are the readings in an experiment in an experiment अब वो experiment बेटा किसी के लिए भी हो सकता है हो सकता है उसने scale measure कर रहा हो हो सकता है कि उसने time period pendulum का निकाला हो ठीक है? watch से उसने हर बार measure कर रहा हो तो वो सब भी हो सकता है कोई सी भी experiment को perform कर सकता है ठीक है A1, A2, A3, A, N यह सब उसके उस experiment में reading है ठीक है जब जब उसने करे अब ध्यान से समझना अब क्योंकि हमें actual value नहीं पता देखे कई बार तो वो question में खुद actual value देगा तो उसमें तो कोई दिक्कत नहीं है अगर उसने actual value दे दि तो अब अगर उसने actual value नहीं दी है तो आपको क्या करना है जो आप देखो अब actual value नहीं पता उसकी जिसे मान लो अगर हमने length measure करी है तो हमें नहीं पता उसकी actual value क्या है तो आप क्या करोगे आप इन सब reading का arithmetic मिल लेंगे ठीक है तो इफ एक्चुल और करेक्ट वेल्यू नॉट गिवन देन हम उसका अर्थमेटिक मिन ले लेंगे ठीक है तो एम हमारे पास क्या होगा बेटा कंसिडरेस करेक्ट या बोले एक्चुल या एक्चुल व्विगे या वह बोले है ऑपशेल्विट वेल्यू अपशेल्यूट वेल्यू हम उसको एक्शेल्प विल्यू बंदे ठीक है कि यह तो क्या वोली हम देखो दिहां से हमने बोला कि इन सब का जो mean होगा aim से denote कर रहे हैं हम अभी हम बोल रहे हैं कि यह a mean है तो यह क्या होगा a1 प्लस a2 प्लस a3 प्लस अप्टू 100 अप्टू n अपान में n यह इसका arithmetic mean होगे बेटा इसी चीज़ को जब हम represent करते हैं तो हम बोलते हैं summation of a i और अपान 1 by n i is equal to 1 से इन तक यहाँ पर जो i है न देखो यह विसे maths की term है mathematics में आप सीखते हैं और अगर आप 11 में हैं तो बच्चे आपको यह जो term होगी अगर 90 में clear हो तो ठीक है नहीं तो आपको यहाँ पर progression में भी देखने के लिए देखने के लिए मिल जाती है ठीक है summation है तो a1 प्लस a2 प्लस a3 अप्टू सोन इस तरह से इसका मतलब होगा i की value 1 से n तक है मतलब a1 प्लस a2 प्लस a3 है ना यह हमारे पास समिशन होता है तो वह एडिशन होते हैं और वह कुछ ऐसे पाय का function जब ऐसे कुछ इसे बनाते हैं यह वाला जो साइन बनता है तो इसमें मल्टिप्लिकेशन होता इसका मतलब है ना अगर ऐसा लिखा होता तो यह होता मल्टिप्लिकेशन a1 into a2 into a3 into a4 इसका मतलब ऐसा होगा यह ना अभी इसका मतलब यह है समिशन ठीक है तो हमारे पास ही हो गया इस तरह से हमको निकालना है एक्च्छल यह याद रखना हमने एक्स्पेरिमेंट परफॉर्म करा उसके अंदर हमने n टाइम्स रिडिंग ली है ना जब ने टाइम्स रिडिंग ली तो उसके अलग अलग रिडिंग आई है हमारे पास तो हमने क्या करा उसके एक्च्छल रिडिंग अगर दी है तो हमें कोई दिक्कत नहीं है अगर नही अगर अगर उसने एक्छेल फैलियू दिये तो कोई दिक्कतफंड नहीं है ठीक्चे अगर ऐसे दिष्णा प्रकेर पिघ्ट्रू तो आपका जो पहला वाला जो रिजल्ट सा तो आप एक्छालरी से माइनस के देखेंगे तो आपका एरर बाहर आ जाएगा एरर निकालते कैसे हैं कितने की गलती हुई से बाते आपने 10 रुपे या 10 रुपे की चोकल खरीदने थे मान लो और आपने उसको 15 रुपे दे दिये तो आपने कितने की गलती करी बैटा 5 रुपे की गलती है ना तो आपने कि में आपने दिया उसको हम एर बोलेंगे ठीक तो हमारे पास actual value उसकी अभी यह वाली मानी जाएगी अगर नहीं दी है उसने अगर दे दी है उसने तो हम यह निकालने के कोई जरूरत नहीं है ठीक है यह दोनों ही तरह के question में कराऊंगा याद रखना चले तो absolute error क्या होगी हमा actual value minus जो सके reading में आई है अभी तो उससे error निकलती है ठीक है तो यह a1 की error थी अच्छा a2 की error निकालनी होती तो क्या लिखते बेटा a mean minus a2 अच्छा a3 की निकालनी होती तो यह होती बेटा a mean minus a3 अच्छा अगर मैं इन सब को इसे an की निकाल लूँ तो हमारे पास इस तरह से निकलेगी है क्लियर है अब अगर हम इन सब का कि एवरेज ले ले मीन ले ले अगर हम इन सब का मीन ले ले तो यह कहलाएगी मीन absolute error कि क्या बॉले हम एडर निकालना absolute और निकालना क्या होता है यह आपकी-a ऐ लिसे रीडिंगो मैनिस कर दो आपका या क्या होता है आपके जितनी भी रीडिंग के यहां पर एरर्स हैं आप उनका क्या लेलो मीन लेलो मतलब यह और हम उसको इस तरह द ले देल निये का होता है वो हम लिखते हैं डेल ए बार इस तरह से यह ना दोनों का मतलब एक होता है तो यहां पर क्या बलेंगे हम डेल एवन प्लस डेल एटू प्लस डेल एथ्री अप्टू सौन डेल एइन और अपान में अपर यहां पर एक चीज़ थोड़ा सा ध्यान देना जो हम बताने वाले यहां पर बहुत इंपरेंट हो यह जो आपने डेल एवन डेल एटू ट्री डेल एफॉ लिखा है ना जिसे मान लो आपने एड़न निकाली ठीक है तो जब आपने एड़न निकाली तो हो सकता है कि फॉर इग्जाम्पल कि मान लो एक्चुए लेंध वन पोइंट हमने जब निकाला तो हमारे पास 1.7 एक बार ठीक है एक बड़ाया 1.9 आया एक बार 1.8 आया एक बार 1.2.0 आया एक बार 1.6 आया इस तरह से मारे पास विल लिए हमान लो ठीक है तो अगर आप इसमें यह अमने रिडिंग काले ना ए ए तू ए फरी इसे अमने रिडिंग निकाले ठीक है तो अब अगर आप इसके एरन निकालने जाओगे न देल डिलt 11 क्या यहाग बढ़ देल देल वन मतलब इंद वह को माइनस करोगा ठीक है यह तो काम आया ना भी इस तो error अपने पास point one की error हो जाएगी है point one की error हो जाएगी है ठीक है अच्छा ये वाला जो है ये तो ज्यादा आई है तो ये भी point one की error हो जाएगी तो बताओ ये दोनों एक है क्या ये दोनों एक है क्या नहीं है क्यों क्यों क्योंकि ये 1.7 था ये 1.9 है एक्षील में तो क्या हुआ कि डेल एवन ने एर्र जो है वह नेगेटिव करी और एटू ने एर्र पोजिटिव करी तो हमें साइन लगाना पड़ेंगे ऐसे हैं ना आपको समझे के लिए यह करना पड़ेगा साइन लगाना पड़ेगा पर दोस्त मेरा यह कहना है अच्छा अगर हम आपसे यह पूछते कि बटा आपकी जो इन दोने में नेट एर्र क्या हो गई तो आपको उससाब से देखे होगे तो जीरो हो जाएगा मगर यह यहां की दिक्कत है आपको कभी भी गलतियां आपस में किंसल आउट नहीं करना है आपको हमेशा गलतियां को एड़ी करना है तो यह जो हमारी गलतियां है ना यह गलतियां है अपनी तो हमेशा गलतियां को आपको एड़ी करना होता है हम यह इसलिए हम पर मोड जते में सद्वारा सॉब प्रक्षास कि एसलिए कि हम कभी भी गलती को माइनस नहीं कर सकती है। हमेशा प्रक्रास फॉइब होती है। क्यों सबस्क्राइब वैasika-leging के और जब आपने शक्र लेने गए तो मान लोगी वह 50 रुपे में से साध् रुपे की गलती से हैं अब तुम में फिरसे वाप फिस खरी मगर इस बहर आप ने पचास रुपे के बदले आपने 40 उपे उसको दे दिये ठीक है और आपने बेकुप बनाके आ गए अब देखा जाए तो आपने अपने अकोडिंग तो सही करा कि सर मेंने उसको 10 उपे पहले जादा दिया थे अब मेंने इसको बैलेनस कर दिया अब आबर हो गया मगर क्या आपने डोनो टाइम गति ही करी ए थे दो वह उधार दी ठीके गलतिया आपने दूरे बार करिए ठीके तो गलतिया यहीं होगी बात ध्यान रखना अभी आपको और भी आग इसके में समझा दूंगा टेंशन मतलो पर अभी आप उपर से समझ लो कि हमने इसमें मोड इसलिए लगा दिया क्योंकि हमेशा गलतियां एड ही होती हैं ठीक है चेलिए तो आपके बास क्या हो जाओ मैम होगा वह इन सब का मीर हो जाएगा ठीक है जो हमारी गलतियां है एक बर गलती दूkon तीञें इन सब का हम एवरेज लेले है टो मारे पास यह कहलाएगा मीन अब अगर हम बात करें तो देखो यहीं पर हमना रिप्रेजेंटेशन भी लिखना सीख जाएंगे देखो पर पहले आप सिखो अगर मैं बात करूं आपने कभी भी जब रीडिंग लिए तो हम यह बोलेंगे जो आपकी वेल्यू है ना एकी वह आप मेक्सिमम यह दे सकते थे आपने मिन एप्सुलिट एड़ को एड़ कर दिया ठीक है एक्चुल वेल्यू में आपने एड़ कर दिया ठीक है तो यह मैक्सिमम हो गई और मिनिमम क्या बोल सकते हो आप कि अध्यान Aid कि यह अप के पास क्या हो जाएगा एक मेक्सिमम यह वाला मेक्सिमम इरर और एक जडाब और रख्याट अजबता पूह यहिव आपने अगर आंसर दिया 230 तो मैंने जब तुम से पूछा कि बेटा एक्जेक्ट शूर हो कि तुम 230 ही आ रहे हैं तो तुम क्या बोलते हो सर प्लस माइनस 10 कर लेना हो सकता है सर मेरे तो यह जो होता है ना यह जो एरर है वह होगी आपकी कि आपने 30 का रइंज रख दिया हों पर यह बिल्कुल वह सही है ठीक है यह बिल्कुल वह सही है कि आप उसमें जो आपके प्लस माइनस यह लगा दिए हैं ना एरर आपने प्लस माइनस एरे करी मतलब यह हुआ यहां पर of any physical quantity, आप ये भी समझो, किसी भी quantity को हम हमेशा एरर के साथ लिखते हैं, हकिकात बात ये है, तो अगर हम ये लिखने गए, अगर हम ये लिखने गए, एक ये वेल्यू, एक ये वेल्यू लिखने गए, तो हमेशा हमें लिखना चाहिए, एक्च्वल वेल्यू के साथ कुछ इरर, कभी भी अगर आप एक्स्पेरिमेंट परफॉर्म करते हो, तो आपके पास हमेशा इस तरह से रिजल्ट होना चाहिए, कि हमने अगर इस लाइन की लेंथ मेजर करी, इस स्केल से, तो मान लो कि यह, यहां पर होता है, ठीके, तो यहां पर जो है न, यह यहां पर, मान लो यह, 7 है, यह 8 मान लो, यह 9 मान लो, इस तरह से, है न, यह 7 मान लो, यह 8 मान लो, तो अगर मैं यह बोलू हूँ आपसे कि इसकी लेंथ क्या है तो आप पता क्या अंसर बोलोगे कि सर यह ना 1.7 से थोड़ा सा बढ़ा है मगर 1.8 से छोटा है समझ में आरी बात तो आपको अंसर क्या देना चाहिए सर हम यह बोल सकते हैं कि यह 1.7 प्लस कुछ सम्थिंग एरर है सर उसमें आ है ना यह बोल सकते हैं 1.8 माइनस सम्थिंग एरर है तो हमेश्छा जो भी आप result जो भी भी observation करते हो ना तो आपके result हमेशा क्या होते हैं किसके साथ होते हैं एक एर के साथ होते हैं यह एर हो जाए गया पर है ना हलाकि मैं आगए आपको यह बताऊंगा लिस्ट काउंट के तोर पे तो वह सब्सक्राइब के बाते हैं मगर आपको यह आजाना चाहिए कि आपको कभी भी मेजर्मेंट लेना होता है तो हमेशा आप एर में अंसर देते हमेशा एक्जेक्ट वेल्यू कभी भी ने बताते हैं हो सकता है यह वाली जो एक तरीका तो वेटा ये है आपके पास represent करने का एक तरीका तो आपके पास ये है represent करने का और दुसरा जो तरीका है ये होता है कि आप इसको plus minus percentage की तोर पर लिखो ठीक है percentage error कि ऑफ इख कई बार इसी की टम में भी पूछ लेया है अक अब डॉनों ही स्था नों कि है बहुत जादा है ठीख एज कि अपर भी बहूत सारी को स्थे पुष्टा है और ये तो उसका जन्रल फौम है इसमें थो फूछ तही है ठीके तो आमाड़ा पर परसंटेज पर भी पूछ रहा हो कि परसंटेज ओफ एरर एक है ना इसमें यह इसका मतलब क्या हुआ आपको समझ में आ रहा है इसे मानलों में लिखा छे परसंट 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 लिख दिया मैंने 10 परसंट तो मतलब क्या हुआ कि 6 का 10 परसंट जो होगा ठीक है वो एरर है मतलब 6 का 10 परसंट बेटा कितना होगा पॉइंट 6 होगा तो मतलब अब अगर हम वेल्यू बोलेंगे कि कितने से कितने की बीच में है रेंज एक ही तो आप क्या बोलोगे सर 6 माइनस 0.6 मतलब 5.4 से लेकर 6.6 तक यह होना चाहिए सर आपका अंसर अब बासवान में आ रही है इस तरह से एक तो सीधे सीधे फॉर्म देगा और एक तो परसंटेज फॉर्म में देगा ठीक है हमें अब दोनों आता है चलिए अब आगे बढ़ते हैं फटा फटा है रिलेटिव एलएर अपके बस रिलेटिव एलर का मतलब होता है तो से इं डेल ए मीन अपरमेए फॉर्म कर दीआ हिर अप आपको यह पढ़ाया हमने, यह जो पढ़ाया है, हम इसको यह बार भी लिख सकते हैं, कोई लिकरत नी है, या तो यह बार बोलो, या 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 बार बात गो चलिए तो रेलेटिव एरह हमारे पास हो गई ड्ल değer अब वाई अ और यह ओजाएगा यह बैद बाय बैया यह लब यह गलती है मिन एक यह में एक टूट कि पर्लूट जी यह उसका में अच्छुट वैल्लीउ थी यह उसकी है डिल एम बाई एम इंटु हंडड़ आप अंड़ का मल्टिप्लाइ करते हो तो परसंटेज भार आजाएगा ठीक है अपको परसंटेज भार आजाएगा इस तरह से करते हैं ठीक है तो आपको क्या वाद समझ में आ गई हमने अभी कितने चीज़ बढ़ ली हैं यह सारी चीज इसकी नहीं दि होती है तो हम कि जो एक्सपरीमेंट हमने परफॉर्म करें हैं उनका एवरेज लेना पड़ता है और उसके वेलू है उससे हम अफजब सब्लड करेंगे तो हमारे पास एवन की एडर मिलेगी अ क्योट्म यह न कि वाट कोणी एपस्युट्सी। करेंगे हैं एक मिलेगी ठीक है तो वह एप्सलोट सब्सक्राइब अगने जो ऐवरेज गल्ती हैं फो इतनी है अंह superfici को एड़ा करा है कि हो सकता है मेरी कुछ गल्ती पॉजिटी होँ गल्ती नगर मुझे स्स्राइब करना को तो मैं क्या चहाँंगा अच्छी में से कम से कम गल्ती हो यह वाला वायर टाइट ना हो जाए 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 हम इस तरह से बनाते हैं तो हम रेंज लेकर चलते हैं कि इतने से इतने की बीच में हम कभी भी लिफ्ट बनाते हैं तो लिफ्ट में जिसे अगर आपने लिफ्ट में जिसे चरते हो तो लिखा रहे था कि इसमें 4% जा सकते हैं मगर हम इतने लोगों के ही अलोग करेंगे अ कि कि संभावना है ना कि पांच वा इंसान बेठे और तूट जाए तो इसलिए फोल लिग देते हैं है मगर हो सकता है कि वह सिक्स के सबसे बनाई गई हो या सेवन के सबसे बनाई गई थी ठीक है मगर हम हमेशा उसमें मैक्सिमम इर मानके चलते हैं ठीक है तो यहां पर भी वही है कि कि एप्सुलेट इर निकालना आ गया है ना उन सब खुष की डियेट ऒंखे तो उसका जो एवरेज इरे अमारे वो इसडि était और हमने एवरेज इर नकालना शीख लिया तो रिप्रेजेंटेशन लिखनां में रिते ओखिर ने देखना तो यह रिप्रेजेटेशन करना सिब्सिक्वलिए हमने तो आप इसको अच्छे से एकदम फोटो ले लो और यहां पर अपने कॉपिम होताल लो अब अपने शार्ट करने जा रहे हैं इसके पर बेस्ट कॉश्चन्स चलिए चलिए दोस्तों पहला कोश्चन आपके सामने है क्या कहा ही दमीन टाइम पेरेड ऑफ सेकंड पंडूलम है इस टू पॉइंट जिरो जिरो सेकंड थिके अच्छा बेटा टू पॉइंट जिरो सेकंड का मतलब क्या एं कि हम पॉइंट वण और पॉइंट-01 एक बीजा सकते है है ना हमारी मखीशन जो है काम करती है पॉंच 01 से केंड तक काम कर सकती है है ना चले तो तो क्या बोला है धति मीन टाइम परिए आफ न पंडुल सेकेंड पंडुलम is this and mean absolute error mean absolute error in the time period is this बीटा देखो उसने में में एप्लटेटर दे दिया है और में टाइम प्रेच किसी था प्रेच किस तरह से आंप लिखेंगे था पता हम टाइम परेड को किस दरह से लिखेंगे हम बोलेंगे कि भीया जो उसकी एक्षुल वेल्य होगी मतलब मीन वेल्य होती है हमने लिखा था है ना टी एम जिसे हम जो ही वह में एपस्लिट टाइम जो की आपको दे रखा इदर कितना दिया है जो कि आपको दिया है tm की वेल्यू कितने दिया है 2.00 सेकंड और आपको mean absolute error mean absolute error मतलब delta t का m है ना mean error का mean ले लिया आपने वो दिया है आपको कितना 0.05 सेकंड तो अब आपको यह दोनों value दिया है और यहाँ पर आपको दोन वेल्यू डाल देना है 5 सेकंड यह आपका अंसर होगा ठीक है तो आपका maximum minimum आपके पास क्या answer हो सकता है आपका maximum answer हो सकता है देखो अगर आप answer देने जाओगे यह से तो 2.05 इसका maximum होगा और 2-0.05 इसका minimum होगा ठीक है मतलब अगर आप इससे solve करें भी तो 1.95 से लेकर 2.05 तक इसका time period वेरी कर सकता है है ठीक है यह बिल्कुल वैसे answer दे रहे हैं जिस तरह से तुम बोलते हो ना किसरा हमारे number इतने से इतने तक आ सकते हैं वैसे ही है बिल्कुल है ठीक है चलिए अब next question करते है तो question आपके सामने है आप पढ़ लो अराम से ठीक है यह question जो है jwe में आया हुआ है अभी jwe में आया था 2016 में ठीक है जही मेंस में आया था यह जही मेंस में 2016 में आया हुआ हुआ है ठीक है अगर आप try करो question पढ़ो ध्यान से क्या लिखा है time period देखो time period of pendulum in different measurement उसने जो different measurement लिए तो time period जो आया यह यह और यह और यह आया ठीक है plus minus one मतलब उसका error है हुआ ठीक है जिस घड़ी में आप time period उसका measure कर रहे हैं उसमें कुछ one का error आता होगा ठीक है इसका मतलब यह होता है one second का error ठीक अब find the mean time period with error बताओ उसने बोला है कि mean time period with error यह सी पुछा है क्या mean time period with error यह पुछ रहा है क्या वो यह ना क्या निकालना है बटा हमें पहले तो लिख दो हमें mean time period with error बताना है यह आपर है यह ना बटा चलो अब एक काम करते हैं हमें यह सब दिया हुआ है तो हमें पहले तो चाहिए mean time period और फिर उसके बाद error चाहिए तो यह काम करते हैं हम पहले तो सिरियल नंबर से इसे लिखना है शार्ट करते हैं इसको जैसे यह हो जाएंगे इनकी value और यह हो जाएगा यहाँ पर इदर इनका error error मतलब delta T ठीक है delta T चलिए सबसे पहले एक दो तीन चार ठीक बताइए पहला वाला time period कितना है 90 का दूसरा वाला time period है 91 का तीसरा है 95 चोथा है 92 कि ठीक है तो यह time की value है यह time की value है यह T दिया है इसने ठीक है और यहां पर अपन delta T निकालेंगे तो delta T तो तभी निकल सकता है जब आपको actual value पता हो गोट इट डेल्टा दी आप तभी निकाल सकते हो जब आपको actual value पता हो तो actual value निकाले कैसे, इसने तो इस तरह से दे दिया, तो हमें तो आता actual value निकालते कैसे, अगर हमें actual value नहीं पता, तो हम mean value को ही actual value आन लेते हैं, तो इन सब का, अगर आप sum करते हैं, चलो जरल दी से कर लिया जाए, 90 plus 91 plus 95 plus 92, अपाउन में 4, इस तरह से अगर आप solve कर रहे हैं तो आपके पास यह लगभग आ जाएगा, 92, ठीक है, mean time period आपके आ रहा है, 92, यह आपका mean time period है, ठीक, तो अब mean time period मिल गया, तो अब हम इसको जब minus करेंगे, तो हमें error मिलेगा, चले, इसको अगर minus करेंगे, तो यह हो जागा हमारे पास, इसमें 2 का error माना गया, है ना, यह एक चले लिए हो गया, तो यह 2 का error, अच्छा, इसको minus करेंगे, तो यह 1 का error कहलाएगा, यह 3 का error और इसमें 0 का error, ठीक है, तो हमारे पास error आ गया है, अच्छा, error आ गया है, तो क्या हम mean error भी निकाल सकते हैं, mean error मतलब mean absolute error, है ना, यहाँ पर, तो mean absolute error मतलब क्या, 2 plus 1 plus 3 plus 0 upon 4, ठीक है, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, 6 by 4 मतलब 1.5, है ना, 1.5, आप पस delta tm भी मिल गया, तो बेटा आपके पास, बहुत असान, mean time period और absolute दोने मिल गया, है ना, mean absolute error, ठीक है, तो ठीक दें, क्या हो जाएगा, 92 plus minus, प्लस माइनस होगा ये भी, ठीक है, तो plus minus, 1.5 second, ठीक है, तो यहाँ अपना answer, ठीक, मगर अब मेरी बात को ध्यान से सुनना, यहाँ पर, एक बात बताओ, हमारी घड़ी जो है, वो एक second का ही minimum error बता सकती है, और आप अपने answer में, यहाँ अपर उससे भी accurate error बता रहे हो, यह किसे possible है, यह तो possible ही नहीं है, है ना, हमारी घड़ी भईया, minimum 1 second को measure कर पा रही है, और आप बतारो 1.5, मतब 0.1 second आप उसमें बता रहे हो, जो कि possible ही नहीं है, हमारी error से, आप देखो, हमेशा इसससे accurate नहीं हो सकता है, यह बात ध्यान र प gagner यह, तो हमने, अभी, इसका क्या करना पड़ेगा, इसका round of करना पड़ेगा और इसको, 18 significant figure में लाना पड़ेगा, ठीक है? एक significant figure में लाना है, अब कैसे लाया जाए, तो ध्यान से सुनो, इसको, एक significant figure में कैसे लाते हैं? तो, देखो, rounding of जब करेंगे इसको, जब हम इ बेटा यह 5 है ठीक है और इसके आगे कुछ भी नहीं है जीरो भी नहीं और कुछ भी नहीं लिखा कुछ लिखा होता हम बढ़ा देते हैं मगर अभी तो कुछ भी नहीं लिखा और फाइव है तो आगे क्या लिखा है एक ओड नमबर लिखा है यह क्या है एक ओड नमबर ओड नमबर है तो हम क्या करते हैं सीधे सीधे बढ़ा देते हैं क्या करेंगा हम अंसर सीधे सीधे बढ़ा देंगे तो अंसर हो जाएगा आपका यहां पर 92 प्लस माइनस 2 सेकें यहां यह हो जाएगा ठीक है यह आपका अंसर होगा एरर आपका जो आया था उसमें आपने significant figure देखा वो ज़्यादा है ठीक है आपका accuracy ज़्यादा हो रही है पहले से उनकी error से भी उनकी machine से भी ज़्यादा perfect चल रहे हैं इस पोसिबल ही नहीं है तो आपको क्या करना पड़ेगा इसको round of सबसे पहले आप यहां पर पोस्ट करो और यह question खुझ से करो मैं चाहता हूं कि यह question आप खुझ से करें और इसका सही जवाब दें ठीक है तो आपको यह पूरा जितना भी concept अभी आपने पड़ा है सारे कसारा आपका क्लियर हो जाएगा ठीक है आप खुझ से करो तो आपके पास नहीं थोड़ा सा इसे प्रेक्टिस हो जाएगी आपकी अभी तो आप से खुझ से बनने लगें के अच्छे से ठीक है बहुत असान हता है यह चलिए सुलीशन में बताता हूँ अब ठीक है आप इसका सुलीशन खुझ से करने के बाद ही देखना चलिए क्या बोला उसने द पिरेड ओफ ओसिलेशन ऑफ सिंपल पेंडूलम इन द एक्स्परिमेंट इस रिकोर्ड एज दिस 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 और इस रिस्पेक्टिवली अब उस है तो सबसे पहले काम करते हैं हम सिरियल नंबर लिग देते हैं ठीक है अच्छा हमारे पार जो मीन अप्सुलीट एडर और यह सब जो वेल्यू निकाली जाती है वो किस तरह से निकालते हैं सर वह होता है टी मीन प्लस मानस डेल्टा टी हैं सिंपल सी बात ठीक है तो अब हम बात करें यहां पर तो यहां पर हम टाइम की वेल्यू लिख देंगे और यहां पर हम एरर की वेल्यू लिख देंगे डेल्टा टी है ना एरर यहां टाइम लिखेंगे जो वेल्यू आई हैं और यहां पर एरल निकालेंगे एरर किससे निकालते हैं, डल्टा टी किससे निकालते हैं, एपसुलिट एरर, सर एक्च्छल वेल्यू, माइनस जो भी थी यहां पर, तो वन 2345, यह आए हैं, अब चलो, 2.63, 2.56, 2.42, 2.71, 2.80, यह इनके नमबर थे, चले, तो सबसे पहले हैं, हम मीन, क्योंकि एक्च्छल वेल्यू नहीं दी है, तो हम एक्च्छल वेल्यू निकाल देते हैं, किस तरह से निकालते हैं, टी मीन, तो यह आपके पास टी मीन कितना हो जाएगा, देखे धियान से, जो टी मीन होगा, हम इसे अगर देखें, तो यह हो जाएगा, 2.63, प्लस 2. 2.56 प्लस 2.42 प्लस 2.71 2.80 आप इसे सॉल्व करो और 5 से डिवाइड मारके इसे सॉल्व करेंगे तो आपके आज फाइनल जो रिजल्ट आएगा वो 2.62 हो जाएगा इदे अंदर ठीक है यह आप खुद भी कर सकते कोई बड़ी बात नहीं है ठीक है 2.62 बनेगा ठीक अब बता इसकी एक्चुल वेल्यू मानी जाएगी अब बाइस सब इसको माइनस कर दो तो दिखें यहां पर यह आएगा 0.01 का डिफ्रेंस ठीक है फिर यहां पर से इसको माइनस करेंगे तो यह कितना हो जागा 0.06 का डिफ्रेंस तो अभी आप बोलोंगे सर इसमें प्लस और माइनस तो आप लिखी नहीं रहे है अब मैं इसलें नहीं लिख रहा क्योंकि मैं तो सभी एडिकरता हूं बात सही है न तो हम सभी एडिकरेंगे हमीशा ठीक गलतिया मेंशा एडिकरना होते हैं तो हमीशा इसको पॉजिटिव रखो फिर 2.42-2.62 तो यह कितना हो जागा आपके ब हर एक एक्सपरिमेंट के रीडिंग के तो अब अगर हम इसकी एवरेज गलतिया निकालें एवरेज गलति कितनी है तो एवरेज गलति कितनी है रहो इन सब को सम कर लो है ना तो 9,8,17,18 और 6,24,12,24,15 तो अब कि बास हो जाए ये 0.54 divided by 5 करोगे तो यह कितना हो जागा 0.108 अब यहाँ पर वापस से वही गलती देखिए वापस से वही सोचना है हुआ क्या है कि हमारे पास यह तीन सिग्निफिकन्ट फिगर रहेगा है तीन सिग्निफिकन्ट फिगर है ठीक है मगर हमें बनाना कितने में है दो में सभी बात है न हमें तो दो में बनाना है हम दो में ही जा सकते है भी जाल से यादा दो से बाहर नहीं जा सकते आप तो आपको इसको फिर से क्या करना पड़ेगा राउंड ओफ करना पड़ेगा तो बिटा अब rounding off किसे करें जल्दी से बताइए क्या answer आएगा यहाँ पर 8 है तो 8 को हटाएंगे तो यहाँ पर क्या बनेगा एक बन जाएगा आगे बढ़ जाएगा ठीक है तो आपको बास क्या बन जाएगा जो delta tm है delta tm वो आ जाएगा 0.11 यह आपका आएगा delta tm फिर तो ठीक है तो आपके पास यह आपके पास time होगा यह आपके पास आगया time ठीक है चलो जल्दी से percentage error निकाल दो आप percentage error किसनी होगी percentage error of t चलो निकाले कैसे करें तो क्या बोलेंगे गलती अपान में actual value तो गलती कितनी है क्या बोलते हैं formula delta t mean अपान में tm हम यह बोलते हैं formula है ना into 100 याद होगा तो गलती अपान में actual value तो 0.11 divided by 2.62 into 100 तो अगर आप इसे जब solve करेंगे तो यह मैंने solve कर राखा है तो इसलिए मैं answer लिख दे रहा हूं सीरी सीदे ठीक है तो percentage of t जो निकलेगा वह हमारे पास हो जाएगा nearly इसी यह निकलता है 4.19% तो आप nearly आप इसको बोल सकते है 4.2% ठीक है option के साब साब देख सकते हैं यह आ आपका answer आजाएगा ठीक है चलिए थैंक यू